Hello friends, welcome to Knowledge Hub. जुकाम का इलाज। जुकाम के इलाज में नारंगी का उपयोग। सर्दी खांसी होने पर गर्मी में ठंडे पानी के साथ और सर्दी में गर्म पानी से नारंगी का रस पीने से लाभ होता है। खांसी और जुकाम होने पर नारंगी के रस का एक गिलास नित्य पीने से लाभ होगा। स्वाद के लिए नमक या मिश्री डालकर पी सकते हैं। जुकाम के इलाज में अमरूद का उपयोग। जुकाम होने पर एक अमरूद बिना बीज के खाकर एक गिलास पानी पी लें। दिन में ऐसा तीन बार करें। पानी पीते समय नाक से सांस न लें और न छोड़ें। नाक बंद करके पानी पिएं और मुंह से ही सांस बाहर फेंकें। इससे नाक बहने लगेगा। नाक बहना शुरू होते ही अमरूद खाना बंद कर दें। एक दो दिन में जुकाम खूब जड़ जाएगा। तब रात को सोते समय 50 ग्राम गुड़ खाकर बिना पानी पिए सिर्फ कुल्ला करके सो जाएं, जुकाम ठीक हो जाएगा। एक अमरूद भूनकर काट कर नमक डालकर खाने से जुकाम ठीक हो जाता है। जुकाम के इलाज में सेब का उपयोग। दुर्बल मस्तिष्क के कारण भी सर्दी जुकाम सदा बना रहता है। ऐसे रोगियों को जुकाम की दवाओं से लाभ नहीं होता। ऐसे लोगों को जुकाम ठीक करने के लिए भोजन से पहले छिलके सहित सेब खाना चाहिए। इससे मस्तिष्क की दुर्बलता भी दूर होगी और जुकाम ठीक हो जाएगा। जुकाम के इलाज में आंवले का उपयोग। दमा, जुकाम, खांसी में सीने में कफ जमा हो, घर घर की आवाज़ सांस के साथ आती हो तो पिसा हुआ आंवला और मूल हट्टी आधा आधा चम्मच मिलाकर गर्म पानी के साथ फेंकी लेने से कफ निकलने लगता है और जुकाम ठीक हो जाता है। जुकाम के इलाज में नींबू का उपयोग। शरीर के विभिन्न अंग और हड्डियां टूटने, नज़ला, जुकाम और फ्लू होने पर गर्म पानी में नींबू का रस पीते रहने से इन रोगों से बचा जा सकता है। ये रोग होने पर इसे बार-बार पीना चाहिए। पानी में शहद भी मिला सकते हैं। Okay friends, thanks for watching this video.